ऐसे ही और सदा बहार विडियोज देखने के लिए शिमारू चानल को सब्सक्राइब करें मैं एक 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 भूए विए देखने के लिए आया करें पेंदेखने के लिए भूए बास करें है क्वार ठाल का दो कले दूए हैं के लिए रखर चानल को सब्सक्राइब करें अूए हैं प्रेज़ी जिए फिर वे! प्रेज़ी करें! आप्री अपी डिताओं! प्रेज़ी में प्रेज़ी लिए बाराने! आपके पास पर्गेटो चौकलेट है पीना मैन पर्गुलेक्स कौन से चाहिए नहीं जुलाब के गुली आप बोलते तो इंगलीश में जुलाब की गुली जाए अरे बाई जगो इनने जुलाब दे दे भाई साथ जुलाब की गुलिया तो यही परी है लो बाई एक उर्प्या बच्चे के लिए अधा गुली और बने के लिए पूरी गुली बिल ले लो अरे जगो तो गाना मत गाया कर क्यों अगर तेरे गाने के फेर में मैंने किसी को लट सुलट दवा दे दी तो दोनों फासी बिचल जाएंगा सच बताओ बाई साब आज फिर कुछ घर में जगला हुआ क्या जगला नहीं होगा तो क्या हमारे घर में सत्ते नराइन की पूजा होगा इसलिए तो कहता हूँ बाई साब के लक्षमी की पूजा की दिये कई जनम तक काम आएगी मैं क्या कर सकता हूँ क्यों बाभुजी का मिजाद तो तुम जानती हो वो एमान धर्म से एक इंच इधर उधर हटने वाले नहीं हाँ यही तो हमारी समझ में नहीं आता कि इमान दारी और दुकान दारी तो दो अलग बिजनेस हैं एक यहां के लिए और एक वहां के लिए पिर नजाने क्यों सेटी दोनों को एक ठाग यह देते हैं मैं क्या करूँ वो बाप है उन्हें कौन समझा सकते हैं यही तो मुसीबत है कि उनका कोई बाप नहीं उन्हें कौन समझाए पर यह कौन सा इंसाब है कि मेहनत आप करें और बिर्जबाबू आपकी कमाई हो रहा ता फिले यह अपनी अपनी किस्मत है मैं दुकांदारी करते करते दिने रात मरा जा रहा हूं और चोटे भाई बीए पास करके लाट साहब बने वाले बाई साब सच कहूं अगर मैं आपकी जगा पे होता तो फॉरन बता देता कि किताबों का क्या भाव है और दुकांदारी का क्या भाव है समझे आप साब आपके पास एंडी सिप्समेंट्री है अन्नो आउट आप स्टांक आप समझे नहीं मेरा पतलब है है जा देखो नहीं है भाई साथ मैं कहता हूं जा देखो भाई साथ क्या है जड़ा इदर आई यह ना क्या बाद चलती हुई गादी में आप ब्रेक मूं लगाते हैं थोरा सा माल हमारे दुकां में है बादार भर में नहीं है अगर आप चाहें तो कुछ कभाए क्या मतलब यह के काला बजा ब्लैक मारकेट देख जगो तू बाद जी के आदब से खूब अच्छी तरह बाती है वो जरा जरा सी बात पर मुझे बगाड जाती है और इसके अलावा ब्रेज ने मेरी तरफ से उनके खूब कान भर रखी है अगर उने इस बात का पता चला त आप भी कमाल करते है अजी बाबू जी तो पलंग से नहीं उठ सकते वो दुकान क्या देखने आएंगे और फिर दुकान की आमदनी तो इमानदारी से दुकान में रहेगी और बिजनिस की आमदनी कुछ हमारी कुछ आपकी ये बात तो ठीक है मगर तू देख नहीं आप ब हम भी क्या करें साहब बाजार से लाते हैं गहा को सस्ता कैसे दे सकते हैं आप यू करिए ना यहां भी कई दुकाने हैं तलाज कीजिए जहां सस्ती मिले वहाई से ले दीजिए अब कहां भाव तलाज करते हैं दीजिए दीजिए हम भी मजबूर हैं साहब थैंकियो बेरी म यार तुम तो जादूगर महले होते हैं। भाई साव आप भी गा रहें। किसने का फाइदा हुआ है। तीन सो। इमानदारी में कितना नुठा नुठाया। हमने एक गुन में तीन सो तो महने के बने नौ हता। और एक बरस के बने एक लाक आठ हधा। और ये धंदा हम तीन बरस करें हैं। तो कितना हुआ। तीन बरस का तीन लाक चुबीस अधार। और व्याद मिलाके तो चाह लाक होते हैं। भाई साथ। जगो। ये तीन लाक चौवीस अधार रुपए मुफ्त में। मुफ्त में का गये है। पानी में गये बाई साथ। अगर ये रुपए हमारे पास होते तो और कोई धंदा करता है। अगर एक बात है। ये रुपए घंदा करता है। क्यों। किते हैं कि ऐसी कमाई जिस घर में जाती है वो घर भलता नहीं। अब मतलब कैसे समझाओं भाई साथ धन तो जरूर बरता है एक तो औराद नहीं होती और दूसरा कोई ने कोई मरता जरूर है अरे या तो सुबा शाम में बाबू जी अरे जबी तो कहता हूँ ये रुपए घर ने ले जाई है वना बाबू जी के साथ माता ही भी हाँ तो फिर ये रुपए आखिर ले जाए का हाँ ले जाने का ठिकाना मैं बता हूँगा हराम की कमाई हराम में जाने चाहिए भाई साथ थाई ता सीदा दिग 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 थाई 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 पिर चाहे दो लाना वान बान वाले जूटा हिवाद करने सची जबान वाले चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जई हो बेदर्दा काली काली रतियां कैसे भी तामूं विरहा के सपने मैं तेख ररूंगी चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जई हो बेदर्दा खुद कुशी का आप पर इलजाम धरते जाएंगे हम तो मरते हैं मगर बद नाम करते जाएंगे खुद कला काटेंगे लेकर दत ना जुक से छुड़े दिल सलामत है तो ये एक काम करते जाएंगे चले जई हो बेदर्दा चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जई हो बेदर्दा जूठे वादों से जले दिल और जलते जाएंगे छीट पड़ते जाएंगे शोले निकलते जाएंगे है जमामा आपका जो जुल्म चाहे कीजिये करवटे अपनी जगा हम भी बदर्दे जाएंगे चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरूंगी चले जमना के तीर रादे जमना के तीर के भला अजी इतनी राज तक क्या कर रहे थे अरे सुनार के पाद था देखो तुम्हें लिए क्या लाएं पिताजी की तविए कैसी न मरते हैं न जीते हैं सुना है कि शाम चाहलत ज्यादा खराब है अच्छा तो मैं जरा उन्हें देखियो अब एक ही बार देख लेना दिन भर दुकान में सर खपाओ रात को भी चैन नहीं क्या ब्रिज और माताजी उनको देखने के लिए काफी नहीं है अरे काफी तह है मगर दुनियादारी करनी पड़ती है अच्छा चलो अराम करो अच्छा मानम गोता है जी हां माताजी यहां आये बेना चली गया आये देर से आये शायद ठके हुए हूँ अई सभी क्या थका होगा जो इसे एक नजर देख ली भी नहीं आया क्या बहुत हो नहीं कुछ नहीं बेदा जी आप आराम की दिए कितने की है चुडियां कितने विदने को छोड़ो तुमसे तो साफ साफ कह दिया यह मुनीम जी की महरबानी की है तो अब जैसे मुनीम जी कहा वैसे ही कीजिए दुनिया में भले आदमी मुश्किल से मिलते हैं कहती तो ठीक हो कि में अब तो पड़ी दियर से आया अब तक दुकान में क्या विदधा था अब तक क्हस्ति आ५ाज आन कर रहा है और ये क्या चूडिया नहीं दिखाई दे रहे हैं कहां से हैं बाजार मेरा पैनना ओना तो आपको अच्छा नहीं लगता है आखिर मैं किसी नंगे भूके घर से तूटकर नहीं आई हूँ, तुमने तु बेबाद के बाद बढ़ा दी बहू, भगवान तुम्हारी मैके वालों को सलामत रखे, मैं तो उनके ख्राजी कह देखी, हिसाब किताब के मामने में वो किसी के परवान ही करते, उन्होंने हम लो है लाट साब, तुम जाकर अपनी किताबे समालो, या पिताजी को देखो, तुम्हें हमारे मामलात में दखल देने का कोई अप नहीं, मैं आपके मामले में दखल देने नहीं आया, बलकि यह याद दिलाने आया हूँ के पिताजी बीमार है, सुन लिया, क्या तुम लोग च अब एक इवार खुब जी खोल कर जगड लेना, बाबुजी, बाबुजी आप यहाँ, डाक्टर ने तो आपको उटके बैठने के लिए भी मना किया है, यह तुमी लोगों की महरवानी है भाई, जो उटकर बैठना तके, उसे तुम लोगियों सताते हो, बच्चों के जग बाबुजी, किसी का कुछ नहीं बिगड़ेगा, इस तरह गुस्सा करने से आपकी हालत और खतरनाक हो जाएगी, चलिए बाबुजी, बाबुजी, कर चुके थी, तुम जिसना चुप रहते हो, उसने ये लोग शेर हुए जाते हैं, आज माता जी का आडर हुआ है, कि आइनक हवीद दो, आइनक? वो किसलिए? आँखों से दिखाई नहीं देता, अंधी हुई जा रही है, इतना दुनिया को देख चुकी है, फिर भी दिल नहीं भरा है, प्रेच! खरशाम, सुन रहे हो, सारी दुनिया चैन से सो रही है, ये न जाने राग को क्या धुमती फिर रही है, नाक में दम का रखा है, खरशाम! गिर गई, अब चल कर दवाई लाज करूं, इन लोगों ने तो मकान को कबड़ी का मैदान बना रखा है, चलो, माता जी, माता जी, तुम्हें कहीं चोड़ तो नहीं आई, माता जी, जब तुम्हें दिखाई नहीं देता है, तो फिर रात को इधर उधर तूं खुमती फिर आईडी लगा देता है, अपने आप ठीक हो जाए, अपने आप कैसे ठीक होगा, माता, वो जब आपका दिल तोड़ चुके, तो उन्हें हाथ के तूटने का क्या अफसोस होगा, आपने उन्हें बेकारी पुकारा था, माता जब हम लोगों का पुकारना बेकार समझते हो, तो फिर अपना ख्याल खुद क्यों नहीं किया करते हो, दूसरों को तकलीफ क्यों दिया करते हो, है, दूसरों के तकलीफ कर ख्याल करते हैं, मैंने आज तक अपना ख्याल नहीं किया बेटर, अगर मैं अपना ख्याल करते हो, तुम लोगों का ख्याल कौन करता है, हालत तो मुझे तुम्हारा ये गुंडापन बिल्कुल पसंद नहीं कान खोल कर सुन लो तुम्हारा बरताओ मेरे साथ या अपनी भावी के साथ आप से ठीक नहीं हुआ तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा आप अच्छे किसके लिए हैं बाबुजी कभी आपसे खुश नहीं रहे एक विद्वा बहन है उसको भी आपकी वज़ा से इस घर में पना नहीं मिली आखिर मजबूर होकर इसकूल की नौपनी करनी पड़ी ज्यादा किताने मुझे क्यूं देता है तुझे शर्म नहीं आती वहारत होकर रास तक किसी की मौताज नहीं और तेरा हाथ हर वक्त मेरे अगर तुझे इतना ख्याल है तो तो खुद क्यों नहीं इनक लाकर देता है दूसरों पर बोज़ा लाता है और आखे दिखाता है इसमें आखें दिखाने के कोई सवाल नहीं है बाप की छोड़ी वी जायधा है घर और दुकान में मेरा ब्लाबर का हिस्ता है लो और सुनो कानों में तेल डाल के चुप बहते रहो इसलिए तुम्हें इतने दिन से चिला रही थी कि पानी सटे उंचा मत होने तो नहीं तो डूबोगे डूबोगे मेरा कहना नहीं माना सुन लिया आज तो मेरे लिए क्यों जगड रहा है अनक नहीं आई तुम्हें कौन सी मरी जा रही है जब सवभाग की रोशनी खोकर नहीं मरी तो अब आँखों की रोशनी खोकर क्यों बंदे लगे अब ये सन्या देखने कुछ चीव नहीं चाहता बेड़ा अनक क्या करना आएगी मा जरूर आएगी अगर भीया के पैसुन से नहीं आई है तो प्रिच के पैसुन से आएगी मैं आज इस रोज रोज के जगड़े का फैसला ही कर लेना चाहता हूं फैसला करना चाहते हो यह कर लिए अच्छा तो क्या वही मेरा हिस्सा था और ये इतना बड़ा मकान और दुकान इसने मेरा को हिस्सा नहीं मकान कैसा मकान सपना देख रहा है रूज के सट्टे में बाबुजी इतना हार गये थे कि उसी सट्मे से उनकी जान गई परसो में तीन लाग रुपए का बल क्या आयब भी कोई धनूरा पीट के करता है वहारे नहीं तो वलन मैंने कैसे चुकाया बिरिज तुमने भी जो कुछ आद तक लिया है वही तुम्हारा हिस्सा है बस भीया अब आप अपने धरम इमान से इतना कहिए कि इन तमाम चीजों में मेरी कोई चीज नहीं लिए अब तुम्हारे हिस्से में कोई चीज बाकी है तो वो सिर्फ माता जी तुमें नहीं ले जा सकते हो घंशा क्या तो मुझे सिर्फ अपने बाब के चुई हुई जायदार समस्ता है मैं तेरी मान लिए हूँ आप बेने कुछ न कहिए माता जी मुझे अपना हिस्सा मन्जू अगर बटवारे में एक तरफ सारी दुनिया होती है और एक तरफ माता जी तो मैं सारी दुनिया को ठुकरा देता हूँ और माता जी को सर आंखों पे बिठा लेए आपकी बड़ी महर्बानी है भाईया आपने मुझे बड़ा पवित्र हिस्ता दिया चलिए माता जी आदमी अंगहरे में उजाले के लिए जिया जिलाता है लेकिन तखदीर जिया जिलाने वाले को भी जिला देती है जमाना एक सानी जिस्ता मा बीते हुए दिन याद करके आप क्या करें जैसा आपका वो घर वैसा ये घर आप परेशान क्यों होती है विद्वा बेटी की और फिर दुनिया के जबान किसमें पकड़ी है दीदी दरा जल्दी से मेरा सामान बांदो मैं बाहर जा रहा हूं कहा जा रहा हूं बंबाई में जो एक बाबुजी के दोस्त है नमा उनसे मिलने जा रहा हूं शायद कुछ काम मिल जाए तुछी इसलिए पाला था कि आज त दमाना खराब है और अब मेरा को ही नहीं आप इतमे नान रखिए मैं चल्दिया हूं नमा भगवान तेरी मज़स का है अरे बाई ये सामान किसका है ये सामान किसका है बाई अरे बाई तुम पूछो तो सरी ये सामान किसका है फिर जखते पूछ नहीं रहे तो क्या जख मार रहे थे यहां जगह नहीं है साम बशे तुप्रे में जाकर बैचो दूसरे बयचो दूसरे डभे में हम क्यूं मैठें सामान जो अपना बिलेक में भिजवात हो तुम प्रेक में तुम तो तीन आदमियों की जगे घरके बैठे हो दूसरे रोब जमाते हो मगर तुम माली पुना करते हूँ ना बुनाओ पुलिस को बुनाओ पुलिस को एक ऐसा दूंगा याद करोगे मगर अब शफर करना है अहां बेरी मेरी प्लियोगे नहीं नहीं जरा हमारी जगा का स्क्यार लगता हुआ हाँ कोई बात में जाहिए आप बात में लेगता हुआ है नहीं ये फाई पाई फाईल सुद्दी वा साथ जगा किसी की और खब्जा किसी का उठीए साथ जरा माप कीजिए कुछ दूसी जगा धूने परेशान मती देखिए यही जगा अपने से चौगने आदमी को हटाने के बाद मिली है आप चाहती है मैं फिर किसी सा चगडा करूं क्यों जी यह सीट इनो डेजर्व कर आ क्यों साथ आगे कर दो हुआ कर दो हुआ है कर दो है कर दो है कुछी ही. लगान Ronnie, क्यागत्य हुड है आट हुड कुछ था ए राडु रहे despite än 사alley कि मैंढ कीàoटरीई क्या करते हो यार तो तुम क्यूं लंबे होते हो क्यूं अबे हो तुम करता हो 1 घटो तुम करता मृटन हो कि अ हुआ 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 है हुआ है अब है कि मियां ये मोटा आजमी कहा गया खरक्राइब मिया च्टीश्ण उत्र इया है तर गया जो पुद्धिये ताहाँ भंब ही आगे आगए है मेरा पर्च नहीं मिद्रा तरह दिखी तु अच्छी मैं समझता हूँ वो मोटा आज नहीं ले गया मेरा टिकट पैसे सब कुछ उसी में से मिल्चर टिकट भी हाँ अरे दिया भी था दिया से मिल्चर तो फिर गएका अरे ताप क्या सोच रही हैं चलिए उससे साफ साफ कहे देना कि टिकट हो गया लेकिन मैं तो कह दूंगी कि टिकट खो गया मगर टिकट चैकर कब मानेगा तो उसे घर का पता बता दीजे वो घर से पैसे उच्छी कर ले यह भी मुश्किल अच्छा साफ तो आप जानिये और आपका का अब आप यह खड़ी वी क्या सोच रही है यह गाड़ी तो वापिस चली जाएगी अब आप बटाएए मैं क्या कर दो आप तो साफ मुझे स्टेशन पर मुर्गा बनवाएंगी यह लीजे मेरा टिकट मैं तो चला ही जाओंगा जिए अश्मान ए ट Works ऑड़ी अगले मान karşı का अरिकद किみたいन में आपिस conditionに कि मान क्या पन्वा जाएख यहा ही जाव लिए गनरा वी को बाता ही जाएगी जाएगी अburgैसरें श्रीमिवार 256 वीजे ममें खावी I अजिए mythologyोोete यहाख boilerत्म नमस्ते, यह देखा आपने, जी. जा कहां रही है, क्या है, आज जरा मेरे साथ चलिए, आईए, आईए, यह सुब ले जाओ, दो कप चाए, आप कुछ अच्छे से बिसके लिए, हाँ साथ, पहले यह तो बताईए कि आपका नाम क्या है, मैं नाम तो नहीं बताएं कि घर से भागते वे तो आपको शर्म नहीं, नाम बताते वे आपको शर्मारे, अच्छे यह बताईए कि कानूनी अतवार से आपकी उमर ठीक है, यह कुछ कम, कुछ ज्यादा ही होगी, शाबाश, तो फिर आपको घर से भागने के लिए किस बेरुकूफ ने कहा था, देखिए साथ, आप एक शरीफ लड़की हैं, इसलिए मुझे आपसे हमदर्दी है, हमखा अपने आपको बर्बाद न कीज़े। दुनिया में कोई अपनी खुशी से बर्बाद नहीं होता लिटर, आप राय तो दे रहे हैं, लेकिन मेरी मुसित्तों को नहीं जानते। आपसे नाचने का शौक था, भाई सहब उस शौक को मिटाने के बदले और उभरा करते थे, एक दिल कितनी देर कर दी तुमने, वो लोग कब तक इंजुतार करेंगे? मैंने कह लिया कि नहीं नाच होगी, नहीं नाच होगी, क्यों? नाच मैंने अपने शौक के लिए सुखा है, दुनिया के सामने नाचने के लिए दे, लेकिन मैं उन लोगों को बुला कर लाया हूँ, तुमें उनके सामने नाच नहीं पड़ेगा, आखर इतने बड़े घर का खर्च कैसे चलेगा, और तुमें नाच सिखाने पर जो मुझ बुल? अच्छा, अगर तुमें ही जाते हूँ, तो चलेगा, चलेगा, चलेगा ओ, गुरे गुरे चाल से मुख कर, काली काली ओंखे है, देखके दिन को नीन दूर जाए है, वो मत वाली ओंखे है, मत वाले नैनो वाले के मैं, वारी वारी जाओं, मत वाले नैनो वाले के मैं, वारी वारी जाओं, मत वाले नैनो वाले के मैं, वारी वारी जाओं, मत वाले नैनो वाले के मैं, वारी वारी जाओं, मत वाले नैनो वाले के मैं, वारी वारी जाओं, मत वाले नैनो वाले के मै मैं वारी वारी जाओं, अत्वाले नेनुवाले के मैं वारी वारी जाओं इस दरजनाज उठाए के दिल बर बना दिया, तेवर को कीर नाज को नश्तर बना दिया इस दरजनाज उठाए के दिल बर बना दिया, तेवर को तीर नाज को नश्तर बना दिया सह सह के चोटे मूँ को पथर बना दिया, सच है तुम्हे मैं ही ने सितंदर बना दिया मत वाले नेनु वाले के मैं वारी वारी जाओं मत वाले नेनु वाले के मैं वारी वारी जाओं मत वाले वाले के मैं वारी वारी जाओं जादू भराव मीठी निगाहों का प्यार है जो तीर है तबर है छुरे है कटार है जादू भराव मीठी निगाहों का प्यार है जो तीर है तबर है छुरे है कटार है चरकों पे चरके खाओं यही दिल की है खुशी मरने में जिन्दगी है विदा में बहार है मत वाले नैनों वाले के मैं वारी वारी जाओं मत वाले नैनो वाले के मैं वारी वारी जाओं क्यों सहाब कैसा है अरे ब्यूटिफूल तो फिर लाईए ने अगरिमेंट जडरूरूरू लो इस पर बस्कारों करो दो नो और उसके बाद में ये खर छोड़ने के दिवा और कोई रास में पुलिस में खबर कर देती है गर चे भागने के क्या दुरूर पुलिस में कैसे खबर कर देती है वो हदार गुरा सही फिर फिर मेरा भाई है हाँ सहब यही तो मुसीवत है आदमी दूसरों को सब कुछ समझाता है लेकिन जब उस पर वक्त पढ़ता है तो वो कुछ नहीं करते है आप यहां तहहरी कहा है एक तहहरी के पास आई थी मेरी बसकिसमती से बूफी मर चोगी और मुझे खुद नहीं माला कि दुनिया में मेर अजीव को अलमोड हो गई कोई नहीं जानता किसकी जगे का है चासे रही है ना क्या बता हूं लोग दूसरों की मजबूरियों से फाइदा उपाया करते हैं मेरे भाई सहाब ने मेरे किसमत का फैसला करने के लिए पांच सो रुपय का इनाम भी रखता है लेकिन मैं इस कि पांच सो रुपय के लिए अपने शराफत बेज़ दूँ बाई बिल आओ क्या मैं आपके साथ ठैसे हैं मेरे साथ मेरे साथ माप कीजिएगा मैं खुद यहां पर्देशी हैं मुझसे ऐसी उम्मीन रखी कि अब दुचेंट कुछ नहीं आखिर आपका मतलब क्या है मेरे मतलब तो मुझे भी नहीं मान। तुभी आज़बरदस्ती में साथ ठैरना चाहती है इसके अलावार कर ही क्या सकती हूं आपको मुझे डर नहीं मालूम होता है मैं आपको अच्छा आदमी समझती हूं देखिए जनाब, दुनिया मुझे कोई अच्छा आद भी नहीं समझती हूं भाई-भावज मुझे बदमाश समझती है रेल के मुझे मुझे मवाली समझती है और घर चे भागीवी लड़कियों का मुझे कोई तजरुबा नहीं जब तो जुर्बा नहीं तो डरते क्यों है फुपुप के छाज वही बीता है जो दूद से जल चुका हूं आप तो फ्लाता पर मालूम होते हैं खैस चलिए लेकिन देखिए अगर कोई तकलीफ हो तो शिकायत ना कीचिए अगर आदमी कोई बेवकूफी करे तो उसको निभाने के लिए उसे लगातार बेवकूफियां करनी पड़ों लेकिन इस तरह होटल की लोग क्या समझेंगी मैं होटल के लोगों का ख्याल करूं या अपने आराम करूं क्यों मेरी मुझे से कुई तकली हुई आपको देखिए जनाब जागने की बात और थी सोने का पसाओर है जी तो रोजी की मुसीबत हो जी हाँ यही तो रोना है सो जाईए गुड़नाइक देखिए अगर आपको कुछ कप्रे अप्रेटें करने हैं तो मेरा सुट केस नीजे रख करते हैं झांच comentarios करते हैं देखिए जरा मिहवानी करके बसी बन कर दीजिए क्यों अजीब मुशीवत है साहब मैंने कहा दर्मादा बन कर लीजिए अजी सहाथ दर्मादा बन कर लीजिए दर्माद सकते दीजिए दर्मादा बन कर लीजिए किस्ती क्यों ताव यहां तो गर्मी बहुत है झाल झाल कहिए ताहब रास नीन ठीक सो आई नीन तो आ ही गई थी मगर सब्सक्राइब लोने बहुत आता है और नी होते भी है और घटमल ने भालुम होती है आदमी को जआ चौकरना रखते है रहते हैं होते तो अच्छे हैं मगर काते बहुत बुरह हैं रताई कितने रादन ताहि को नहीं, शक्कर के चम्मच कितनी दाल, अब इतने में मीठी हो जाए, देजे, शुक्रिया, शुक्रिया, अच्छा तो मैं चाता हूँ, मुझे एक आदमी से काम के बारे में मिलना है, अच्छा जाएगी, भगवान करें आप कामियाब दोटें, अच्छा जाएगी, तो मैं आप कामियाब, शुक्रिया, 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 आओ आओ चाहे सुबरे भूए उलसे ने नाचाँ अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ दिल से गया फ़रा रोग मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ भूए उलसे ने नाचाँ अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ दिल से गया फ़रा रोग मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ भूए उलसे ने नाचाँ नया सहारा पाया दिल ने बने वो मन के मीत नया सहारा पाया दिल ने ने वो मन के मीत नया मंगे गाती है अब नया मिड़ा लेगी नेर के मन के ताउ अब मैं क्या करूँ दिल से गया फदाल अब मैं क्या करूँ मैं क्या करो तुए उन्से नैना चार कर नैना बन का भेद बता कर हाप बने अंजाओ नैना बन का भेद बता कर हाप बने अंजाओ आशाओं में हल्चल है अर्मानों में तुपान दिल पर बैठा है प्याओ अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ दिल से गया ख़़ार अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ तुए उन्से नैना चार अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ दिल से गया ख़़ार अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ तुए उन्से नैना चार आपके मश्यूरे का बहुत बहुत शुक्रिया, मैं घर पहुंचते इंटरव्यू के लिए जाऊँगा, उमीद है के कामियावी होगा, हाँ बेटा, एक बात का जरूर ख्याल रखना, पुलिस के महकमे में इमानदारी और मिनत दोनों जरूरी है, अगर इन बातों पर अमल कर आप इतमे नहां लगी, अच्छा, नमस्ते, क्यों, कुछ काम बना क्या, उमीद तो है बन जाएगा, अगर आपको तकलीफ नहों तो तो मेरे कपड़े अटाशी में रखती है, मैं जा रहा हूँ, कहाँ, घर जाते ही मुझे नोपी मिल जाएगा, अरे, यह आपको क्या हु कुछ नहीं, एक गोली आइस्परो की खाली जे, ठीक हो जाएगी आपकी तबियत, वम इतने खाने पड़ रहे हैं, कि दवां के जुरूज़त नहीं, वम, कहे का वम, ओ हो, गुजरीह भी बातों की याद नहीं करते है, उशादीरी, ठीक है, जाएगा, जाएगा, जाएग कौन था, होटल वाला था, मैंने उससे बिल मंगवाया था, देखिए जालिम ने दो दिन के साथ रुपए लगाए है, हलांकि हम एक ही दिन रहे, इतने पैसे हैं भी या नहीं, एक, दो, टीन, चार्थ, पांच, लीजे, यहां तो सिर पचास ही रुपए हैं, आपके पास क कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, तो फिर अब आपका क्या होगा, आप यहां कैसे रहेंगी, आप भला मेरे लिए क्यों सोच रहे हैं, आपको मेरे भले बुरे से क्या काम, आप ठूटी तरह आय थे, और साया बनके जा रहे हैं, मेरी फिकर ना कीजे, यही तो मुश्किल ह आपके लिए ना सोचू तो दिल नहीं मानता, आप मेरे साथ क्यों नहीं चलती हैं, कहां, मेरे घर, लेकिन उस शेहर में मेरा भाई जो रहता है, तो आपका भाई क्या भीगाड़ेगा, हम शादी कर लें, शादी, लेकिन आप, और आपके घर बाले, एक घर से भागी को पुबल कर लेंगे, हीरा अगर मत्टी में भी पड़ाओ, तुसे कौन नहीं उठा लेता, ये देखिए अपना मका, लेना आए, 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 आगे बेता, नमस्ते माँ, खुछ रहो, कुछ काम मिल गए, उमीद तो है मा, मिल जाएगा, उशा अंदर आप, अंदर आप, ये मेरी मा, नमस्ते, ये कौन है बेता, ये उशा है माँ, इनके रूप से अंदरी रात के सुबा dir. आए बैठी आरे तिरह सामान कहा है अब तो कुछ औरी सामान है माँ तुराना सामान तो होटल में छोड़ाया हूँ भी लगा करने के लिए रुपए नहीं तो सामान छोड़ा है अच्छा लड़का है अच्छा जा तुना ले बहुत थका हूँ है आप बैठे मैं आपके आप बैठे मैं अभी आती हूँ पहले आप आई है माताई जी विचारी पुराने जमाने की सीधी साधी औरत वो इशारों की बातें क्या जाना है मैं उन्हें जाकर अभी समझाए देता हूँ आप ये सब क्या कर रहे हैं मा अगर उशा को जूरुत होगी तो वो खुछ चाय बनागी पीले की नहीं बेटा भला महमान से कोई काम लेता है लेकिन उशा महमान तो नहीं महमान नहीं नहीं मा वो आपकी होने वाली बहु तू मुझे पास्य समझ रहा है क्या मा के दिल को नहीं मा अपना मुकद्र आजमा रहा हूँ प्रेच नमस्ते बठी बठी आराम सी बठी वा मातजी कहा है वो उधर गई तुम कब आये कुछ काम बना अभी आ रहा हूँ दीदी काम की तुम फिकर न करो जल्दी मिल जाएगा बाहर एक खुबसुरुत सी लड़की कौन बैठी हुई है वो तुमरे इक्षर की रोश्नी है बेचा रोश्नी है मालूम पड़ता है अब मुझे अपने घर से बिजली का कनेक्शन कटवाना पड़ेगा यहां जगड़े का बंदवा शुरू का दिया तुमने यहां जगड़ेगा यहां जगड़ेगा जगड़ेगी. कर दो! आई ने भर्सुहारी, भर्सुहानी आये, आये, भर्सुहानी आये, जागी आशा, जागी आशा, अर्मसका आये, आये, भर्सुहारी, भर्सुहानी आये, आये, भर्सुहानी आये, भर्सुहानी आये, रातों के वो मीठे सपने दुख जीवन का बन गए अपने मन क्यों मंगे बड़े दिवानी राजा देखे और नरानी मन क्यों मंगे बड़े दिवानी खेल बनाया जी ना मरना खेल बनाया जी ना मरना करके प्रेम सबाए मन क्यों ममखे राजा आ कर सका रचिन्या जी ना जीड़े ओर लटनियो इस प्याशन लट मैं नजब अब प्रिट बाल मैंने कहा साप घर में नहीं है अजी ये भोलापन छोड़िये जनाथ मैं आज बहुत ठग गया हूँ जरा दर्वादा खोलिये कोई और दर्वादा देखिये साथ शायद आप घर भूल गहें माप कीगे अजी मुझे तो सब कुछ इसी घर से मिलता है आप दर्वादा खोलिये मुझे एक चोर पकड़ना है चोर तो नजरें बचा के कोई चीज उठाता है आप तो आखों में आखें डाल के लूप रहें यूनिफॉर्म पहनने के बाद पहले मेरी ही कलाई पकड़ी जा रहें जी हाँ इसलिए के शादी के बाद आप बहुत खुप्तुरत हो गई है आप बड़े बेशरम हो गए हैं माताजी दिखेंगी अरे आप माताजी को अच्छी तरह दिखाई कहा लेता है मुहबत अंधी होती है मामता अंधी नहीं होती है तुम धैर। पुशा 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 मां यह आपको फिलूट कर रहे है जरन दस्टीक तो आप है आज कुछ अजीब से दिखाई दे रहा है यह सब क्या पहन रखा है इन्होंने सब इंस्ट्रेक्टर की वर्दी पहन रखी है मां चोरों को पकड़ते भी तो आथे तो दरोगा बनाए हाँ हाँ मां खुश रहो पूलो भलो आप तो खुश है न मां आप बोलती क्यों नहीं सुबान आखों का साथ नहीं दे थी बेटा भगवान ऐसा करते कि आज तुझे अच्छी तरह देखने को मेरी चाहती हो यह आखे में जाती और प्र चाहें मैं जनम भर के लिए अल्दी हो जाती है ऐसा न को हमार जब दिन का उजाला नहीं रहने पाता तो रात का अंधेरा कब तक रहेगा मैं डाक्टर ची अपाइंटमेंट लेकर आ रहा हूं कल सुबा आपको ले चलूँगा कर दो दो किते हो जाती है क्या बात है देखिए मेरे गले में चंदनहार पड़ा हुआ है आखिर ये कि दिल काम आएगा लेदे के तुम्हारे पास एक ही जेवर तो है मेरे जेवर तो आप है ये लेते जाएए परमात्मा देगा और बन जाएंगी देखो दिर न करो मैं अपनी तंखा में से किसी ना किसी तरह पैसे बचा लूँ तुम्हारा चंदनहार बेच कर मा की आखिए बनवाने को दिल कुम्हार बुरा नमाना करूं नमाना वैशा उशा रवेश गवरा क्यों गई क्या मैं इतना बुरा हूँ कि मेरी बेहन भी मुझसे ड़ती है तुम इतने ही अच्छे होती तो बेहन को घर से भाव कर अपने आपको खत्रे में न डालना पड़ता सत जानो मैंने तुम्हें बहुत तलाश किया अख़बारों में इश्तिहार तक दिये अच्छा होगा जो मैं तुम्हें उस वक्त नहीं मिली नहीं तो जमाने से बढ़कर तुम मेरे लिए खतरनाक थाबित होती हर बुरे आदमी में कुछ अच्छाई भी होती है उशा मैं लाक बुरा सही फिर भी तुम्हारा भाई हूँ तुम्हें भाई कहते हुए शर्माती है मैं हाथ जोड़ती हूँ यहां आकर मेरी सुपरी जिन्दगी में तूफान ना उठाओ मैं खुद यही समझता हूँ कि मेरा यहां आना हम दोनों के लिए ठीक नहीं तुमने शायद इस साविंस्पिक्टर से शादी कर ली है हाँ उन्होंने मुझे दुनिया की ठोकरों में आकर मिट जाने से बचा लिया है वो मेरे पती है परमात्मा तुम्हारे सुपरा को सलामत रखे मैं कितना बदकिस्मत हूँ ना जहेश देकर तुम्हें घर से रुकस्त कर सका ना तुम्हारे पती को सलामे ही दे सका उल्टा मेरा हाथ तुम्हारे आगे प्षैला हुआ है क्या चाहते हो तुम बस इतनी मदद कर दो कि मुझे खुद कुशी न करनी पड़े उश्या आई माता जी उश्या कितने पैसे चाहिए तुम्हें मेरे पास खुद पैसे खर्म है सब इन स्पिक्टर के घर में पैसों की कमी यहार दे दो यहार यह तो मैंने एक जुरूरत के लिए रखा है तुम्हारी जरूरते हजार परे पूरी हो सकती है सोच लो मैं फिर आजाओंगा नहीं नहीं तुम फिर कभी मत आना तुम यहार ले जाओ यहां जाओ यहां उश्या खुश रहो उश्या जाओ यहां कौन था बहू कुम्हारी था माधाजी विकारी से बड़ी लंबी बात कर रही थी थी तुम बहुत दुख्य होगा बिचहरा हां मा पर मातमा ने उसे इंसान का रोख दिया लेकिन इंसानियत नहीं दि माबापनी जन्म दिया यह लेकिन अच्छी तालिबम नहीं दि दुनिया उसे ठुकराती है और लोटी नहीं दे दी तुमने कुछ दिया उसे? हाँ मा मुझसे जो कुछ हो सका दे दिया खुश रहो बेटा तुमने गरीबों की मदद किये भगवान तुम्हारी मदद करेगा लगू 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 खेल शानी खेल तो नगद होता हैぞ टार है, डगढ़गें 12 और भग्राई उने भगकाता ने? बखरा है, बखरागह या था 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 जैड़ू पोलीस पोलीस? प्लीस चलो भोई चलो डरमत में से निपज लूगा ए तब पत्षे सपाले याव पीटियो ड्लाइक पगड़ बहुत अच्छा चलो ऑफचा जी आपर वां हाँ खबर किसी को नहीं वो किधर को देखते हैं ये कौन जाने के दिल याजगर को देखते हैं नजर बचा के हम उनकी नजर को देखते हैं नजर बचा के हम उनकी नजर को देखते हैं जो बेखबर है उसी बेखबर को देखते हैं दुआएं मांग रहे हैं दुआएं मांग रहे हैं असर को देखते हैं दुआएं मांग रहे हैं असर को देखते हैं दुआएं मांग रहे हैं असर को देखते हैं दुआएं मांग रहे हैं दुआएं मांग रहे हैं सुदा है उनको भी हम बेकसों से उल्फत हैं कोई बताओ के कैसी हमारी प्समत है धड़क रहा है दिल अपनी अजीब हालत है वहाँ घर में हमारे खुदा की खुदरत है कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं अज ये इश्क देखिये क्या दिन दिखाने वाला है जुरूर को ये नया गुल किलाने वाला है चमन से और कहीं लेके जाने वाला है चमन से और कहीं लेके जाने वाला है जवाब खत का मेरे आज आने वाला है कभी घड़ी को कभी नामबर को देखते हैं कभी घड़ी को कभी नामबर को देखते हैं कभी घड़ी को कभी नामबर को देखते हैं कभी घड़ी को कभी है, कभी घड़ी को कभी नामबर को देखते हैं वाद आदा, क्या तरकीव लगाई था है पुलिस चले गई पुलिस चले गई? पुलिस चले गई अब आप हम लोग शिरू हो जाए चलो भाह लोग आईये था भाईये आप भी आईए दूबाद? आप पचलिया वह अपना काम बजया जुआ जाए जिरागना जाए वाथ शाए भाष्चा बीस रूपए लागी दस रूपए हाओ पाथ जाना पहलमान चीदरा! कि खङएड़सा कि पृड़सा कि उचे है तो! कि खङए़सा तो! ौँब है वड़सा बेगा है कि अबीर कि खरेखवसा कि कि ख़स्टा रहा है पॉलिस। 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 जो लो ऑड़। पॉलिस। मैंने का बाबु साब। क्या है। गुलुकोस है। नहीं। आप इसमें पिछले हपते आपसे लेके क्या हूं। आप ले गए जी हाँ तो सुनिया साब तील डिबे हैं ग्यारा रुपया फीट बाए अरे साब पिछले वक्त भी आपने ज्यादा भाव दिया था और कंट्रोल प्रैस तो दो रुपया बारा ना है आप कंट्रोल प्रैस क्यों सुनाते हैं दस रुपय की खरीदी है मेरी आप जाए चाहिए नोर्षर जाए है अच्छा बाल लेते हो मारा लेताओ तहीं कर दो कर दो कर दो कहिए साब आपकी क्या सेवा कर सकता हूं लाइए साब वो गुलुकोस दी गुलुकोस है राम राम कहिए साब अगर आपको कहिए डबे मिल जाए तो दो चार मुझे दे जाएगा साब दुपेर को तो पूचके गया हूं और इतने मुगायब अच्छा आप ही आए तो दुपेर को आपकल मेरा दुमार ठेकाने नहीं फिर दाम तो आप दानते ही होंगे बताईए ना दाम ही लेने तो गया था यही बारा रुपया फीट अब आप भी कुब दिल लगी कर रह आपने अभी अभी तो ग्यारा बताये ते ग्यारा जी हां मैं समझा आप भूल गया होंगे कितने डबबे चाहिए तीन डबबे यह यह तो लाइए तीन तीस रुपे और यह यह ने जी पीछी दरवादे दिजाना जी हाँ उत मुझा अच्छी तरह माता है दीवारों को भ गंशा माबू तो बाहर गए है और रुपे चाहिए ले जाहिए ले जाहिए आज तो मेरे भाब खुल गए है और साथी साथ जेल के दर्वादे भी मुनीम जी क्या कहा मैंने कहा बाब के लिए जेल के दर्वादे भी खुल गए जेल के दर्वादे बिर्ज बाबू आप मुझ गरीपत है यहां की जम्दी मुझ जगदंबे इस अगाजा के बयान और गवाओं की शहादत से तुम पर ब्लैक मार्की और नफाखोरी का जरू साबित हो गया है इस सिलसले में अदालत तुम्हें च्छै माह कैश सक्ष और दो हदार रुपए जरुमाने की सदा देती ह बसूरत अदम अदाएगी जरुमाना दो माह कैश की सदा मजीद बंदा परवाद माह कर दीजिये मैं मर जाओंगा मेरे बीवी बच्चे बुके मरेंगे दुबारा नहीं करूँगा तुपा मुल्जिम घंशामदार अदालत तुम्हें इनी जराइम में मदद करने के सिल्सले में एक हदार रुपए जरुमाना और दो दिन खैद की सदा देती है बसूरत अदम अदाएगी जरुमाना एक महीना खैद मजीद अधिया जरुमाना यहां अभी तब यह समझ जाएगी तुम्हारे लिए नहीं बात है लेकिन दुन्या कि कोई वाह इसे बचनी सकी मा मैं सभी इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर पुलिस हो गया अच्छा यह तो होना ही जाए बेटा दुन्या में हर शक्त अपनी तद्वीर लेकर आता है इन्हें क्या हुआ अच्छी भली तो है तुस्टिष यह बीमारों को तो यह पड़ी है कोई बात नहीं तु तु तो अखर बात क्या है आप ही की महरबानी है मेरी महरबानी है वैसाफ साफ बताओ तो आप चाहते हैं कि मैं ढोल बजा बजा कर कहते फिरूं कि अजीव आदमी हो कहते कहते रूप क्यों गई कहो न आप तरक्की कर रहे हैं तो क्या मुझे तरक्की नहीं करनी चाही मैं भी मैं अंदर आ जाओ आजाओ दीदी आ जाओ कहो तुम दोनों को अशिरवाद देने आई हूं मेरी बदली जबलपूर हो गई है जबलपूर दीदी ऐसे वक्त में हमें छोड़ के चली जाओगी सजा दो दिन की हो या चै मैने की लेकिन उसने हम दोनों के इज़त पानी तो फेरदिया जेल चला गया रोना तो आपकी इज़त का है अब रोने दोने से काम न चलेगा सोचना तो यह है कि हम दोचा शरीफ आदम्हीं कि पगड्रयन उ funds न चलन पाए जिस तरह उसने हम दोनों के हाथ में हतकली पहनाई है, जब तक मैं उसके हाथ में हतकली ना पहना दूँगा, मेरे दिल को चेन नहीं आएगा इसना बड़ा दिल डाल ये फिरते हो, जरा इस खोपड़ी से कुछ तरकीम निकालो जराइस खौप पेशे कोई तर्कीम निकालो अरे मेम साथ ये खौप लिया कोई मचिन नहीं के एकली डाली और टिकर निकलाया समझी भाई साथ खूब यांगाया एक भंगी मेरा दोस्त है को तो उसे पिकला दू अब इस तरह तो फिर जेल के हवा खानी पड़े की ओ जेल तुपा तेरा तो दिमाग खराब हो गया जब से जेल से बाहर निकला अरे भाई ऐसी कोई तर्कीब सोच हल्दी लगे ना फिटकिरी और रंग चोखा है ब्रीज बहुत चालाक आदमी है छोटी छोटी तर्कीबों से कभी काबू में नहीं आएगा तर्कीब छोटी हो या बड़ी हो लेकिन कुछ ना कुछ तो जरूर करना चाहिए जरा लंबा जार बिछाना परेगा अच्छी बात है ये मुझी पर छोड़ दो देखो मैं क्या करती हूँ तुम छोटी बेहन हो किसी तरह बड़ी बहन की बात रख लो आप माताजी से पूछ लीजी मैंने कह दिया बेटा तुम जाना चाहो तो चली जाओ जब आप मुझ पर इतनी दया कर रही है माताजी तो साफ साफ कह दीजी वो जिस तरह अब तक ब्रिच को भाई समझते है उसी तरह मैं उशा को बहन समझ कर ले जाओंगे सोचा तो ये था कि अब उस घर में हमारा बच्चा भी कदन रगे लेकिन तुम इतनी जिद कर रही हो तो खेर उशा को ले जाओ ये तुम्हारे जेट है ये हमारे देवरानी है इन प्रेक्चर साय की पत्नी क्या चंदरमा की तरह निक्री सुत्री और ठूनों की तरह हस्तमुक अबस्तर आए तरशीर रखिए अरे उशा अरे मंगला तुम हिंगे बेग रही ऐसी वो भी शादी के बाद मिली अच्छा तो पुरानी जान पेचान है जी हाँ जांसिंग स्कूल में दोनों साथी सीखते थे तो फिर मज़ा आ गया आज इनकी वज़ाए आप अपना आज दिखाए माप कीज़े मैं नाचोंगी नहीं इसमें हर्दी क्या है देखेना सब बिचारे इज़ा कर रहे है अहां अहां पुशा नाचो आप लोग जीत करते हैं तो मैं गाना सुना दूंगी नाचोंगी आप तुम क्यों नहीं नाचते अहां डॉक्तर नहीं अच्छा तो आप लोग मजबूर ना करें आप लोग चावा आप अ अ अ मन में नाचे मन क्यों लंगे मन में नाचे मूर मन में नाचे मन क्यों लंगे मन में नाचे मूर दूबी जाए चांदनी जूमे घटा घन भूर मन में नाचे मन क्यों लंगे मन में नाचे मूर अ अ मन क्यों लंगे मन क्यों लंगे मन क्यों लंगे मन में नाचे मन क्यों लंगे मन क्यों लंगे जाँ लंगे स्वान क्यों रख ने स्वान क्यों लंगे मन मन क्यों मन लंगे बिजली शलक दिखाए छावन की ओढ़े ओढ़नी बिजली शलक दिखाए बिजली शलक दिखाए नई नई धुल हलपा देते हैं भूंबट खुल खुल जाए रे मैं किन से शर्मा भोरी हूँ मैं किन से शर्मा भोरी हूँ मन में नाचे हो दूपी जाए चान नी भूमे घटा घन हो मन में नाचे मन के उमंगे बन में नाचे मो अब मुझे आग्या दीजे और इन्हीं संभाद लीजे क्या आप कर रही हो यह उतादने के लिए तो नहीं पैनाए थे फिर यह मुझसे ज्यादे तुम्हें सचते हैं उशा और सच पूछो तो यही तुम्हारे बनाओ सिंगार के दिन हैं तुम्हारे बदन पर कोई जेवर नहीं तुम इने मेरी कर लो नहीं नहीं भापी यह कभी नहीं होगा चांद सूरज से रोष्णी लेता है तो सुभा को उसे वापस कर देता है इन्हें आपी रखिए मैं तुम्हें यह अपनी खुशी से दे रही हूँ मेरी बात मानो इन्हें साथ लेती जाओ मैं गरीब हूँ इतने कीमती जेवर पहनूंगी तो सब मुझ पर हसेंगे अगर कोई पागल हो जाए तो क्या तुम उसके जर के मारे अपनी अकल से काम लेना छोड़ दोगी हसने दो दुन्यो तो हसती ही है छिक कहती है आप लेकिन गरीब आदमी इतने खीमती जेवर पहने तो उसकी इस्दद नहीं बढ़ती हाँ जेवरों के दाम जरूर कम हो जाते हैं कम हो या ज्यादा इन्हे तुमें मेरी मामूली सी भेत समझ कर ले जाना ही होगा मजबूर ना कीजे एक तो उन्हें मेरे यहां आने के खबर नहीं दूसरे अगर उनकी बगएर इजादत मैंने यह जेवर भी ले लिए तो नजाने वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे अच्छी बात है तेकिन कुछ जेवर बगएरा बनवा करका करो बुरे वक्त पर कोई काम नहीं आता यहीं जेवर काम आते हैं चीक कहती है आप देखोंगी में अब आद गया लिए अच्छी बात है नमस्ते आ गई है आप मैंने समझाता है शयाद आप रहेंगी भी उसी घर म मैं इसलिए माताजी से पूछ कर गई थी कि शायद आप नाराज हूं इसलिए मैं मजबूर हूं तुम्हें कुछ ज्यादा नहीं कह सकता है लेकिन फिर भी तुम्हें सोचना चाहिए कि जो लोग हमारे बिश्मन हैं वो तुम्हारे दोस्त किस तरह हो सकते हैं कभी-कभी इ जिद में ऐसा समझता है जो उसे नहीं समझना चाहिए लेकिन जिसका सब कुछ चीनकर उसे घर से निकाल दिया जाए क्या वो भी गलत हमाज सकता है क्या ऐसा नहीं हो सकता बस खामोश रहो उनका आज का बढ़ताओ तो कुछ ऐसा ही था कि मैं उन्हें इतना बुरा नहीं स समझना लगी जिसने उने पैदा किया है उसके दिल से पूछो कि उनका बरताओ कैसा है गलत इंसान से होती है उन्होंने तो मुझे पार्टी में पहनने के लिए जेवर तक अपने दिये और यही नहीं वो तो साथ तक लाने को कह रही थी जी हाँ भरी दुनिया में आप ही तो एक ऐसी मिल गई है कि दिन पर वो इतनी महरबान हो गई है मैं सच कह रही हूँ खैर होगा मैं उनके किस्से सुना नहीं जाता अगर उन्होंने फिर मजबूर किया तो क्या मैं उनसे जेवर ले लू देखिए नो मेरे पास एक अंगूठी तक नहीं है तुम्हारे पास और मा के पास देखने के लिए आखें तक नहीं वो लोग जिनके दिये हुए दुपने मा की आखें छीलनी आज तुम्हे जेवर दे रहे और तुम्हें कंगाल धिकारन की तरह उनके दिये हुए टुपड़े अपने दामन में समेचने के लिए मुझसे याग चाहती हूँ तुम्हें जेवर चाहिए, फैरो जो ये रुपए, ये मैंने मा की आख्मों के आप्रेशन के लिए रखे थे लाओ इंसे अपने लिए जेवर, खरीदो इंसे अपने लिए अंगुषिया ब्रीच, ब्रीच, अरे कब तेरा गुसा कम होगा आखिर कभी तुझे समझ भी आएगी, ऐसी हालत में बहु पर बिवट रहा है अरे इन दिनों में तो लोग बहु बेटियों को फूलों के दर न रखते हैं लोग, ये रोडे रखे अरे मैं तरी सास नहीं हूँ, माँ ब्रिच डाट दिया करें, तो चुप चाब मेरे पास चलिया है वो देखो सामने वाला मकान है जरा होशारी से काम करना, ये लोग धूप में बाल सुखेद मही किये है पचास की शादिया कराई है तो पचास की छोडाई है अपना हिसाब किताब बराबर है ये शादियादी का मामला नहीं है, ये मामला बड़ा बेड़ा इसको भी ठप पर ले आऊंगी, देखते रहना अच्छो जाओ वालाओ, कौन सो दिन देखाया हो इस जिन्दगी से तो मौत भली थी कौन है आप, किसी मिलना है, क्या चाहती है आप मेरा लाल मुझे दे दो, बेटा मुझे बर्या का, इसके सिवा कोई सहरा नहीं मेरा बेटा, ब्गड़े हुए लोगों मे रहके बगड़ गया तुम इस वेक्टर सहाब से कहके इसे बचालो माजिब तक जिहूंगी तुम्हारा नाम लेते रोंगी आपने बड़ी उल्चन में डाल दिया है वो इन सब मामलों में बहुत सक्त हैं तुम्हारी गोधरी हो गेटा जिसने उन्हें पाला होगा उसकी मामपा का वास्ता दे के छुला लो बेटा मैं कभी तुम्हारा असान न भूलूंगी मैं कहकर देखूंगी खाली कहने से काम नहीं चलेगा तुम जरा भी जोर दोगी तो मेरा बिगड़ा नसीब बन जाएगा ये क्या मैं तुम्हारे लिए लाई हूँ कुछ और मत समझ लेना पहली बार आई थी खाली हाथ आते हुए बुरा मालूम हो रहा था मैं बेटी समझ के तुम्हें दे रही इसकी कोई जुरूरत नहीं मैं आपकी मदद करने के लिए उसे कह दूंगी वो तुम कहो या न कहो तुम्हारी मर्दी ये तुम्हे अपनी खुशी से लाई हूँ इससे न वापिस करो बेटा मदद खरीदी नहीं जाती न बदला इनाम चाहती है ये बदला और इनाम नहीं है बेटा ये तो खुशी का सौदा है वापस करोगी तो मैं समझूगी कि तुम्हारे पपी ने मुझस से उलाद का सुख चीन लिया और तुमने दिल का सुख चीन लिया देखिए आप जित करती हैं तो मैं रख लेती हूं मैं उनसे कहूंगी अगर वो मान गए तो चीक है नहीं तो आपको ये वापस ले जाना होगा जीती रहो खुश रहो बेटा तुमने मुझ भुडिया की बात रखी है परमातुमा तुहारे इज़त रखे आजकर तो आप हर वक्त लोगों को गिरफ़तार करने की सुच्छते होंगे जी हाँ पुलिस में तरकी करने का भी यही तरीका है लेकिन मैं इसी बात से डरती हूँ बिश कि कहीं इस पकर धकर में लोग तेरे दुशमन नबच जाए बुरे लोगों से दुशमन है और भी बुरी होती है कौन थेरी मैं देखती है इंस्पेक्टर ब्रीज घर में है जी हाँ मैं सच वारेंट लेकर आया हूँ सच वारेंट मुझे अपस्वरस है मिस्टर ब्रीज आप पर रिश्वत का शुबा है और इस इसलिए मुझे आपके घर की तलाशी लेए है जुरू तलाशी लीजिए मुझे आपका शुबा गलत्सावीत हुआ आईए आओ क्या बात है बेटा तलाशी का है कि कुछ नहीं माताजी इन लोगों का ख्याल है कि मैंने रिश्वत ली रिश्वत नवस्ते माताजी कौँ खाइशाम है माताजी इसलिए कि बात क्या है इसलिए इसलिए तलाशी ली जा रही है और इसलिए कि या बाते कर रहे हैं आप जी हाँ कानून से कोई नहीं पैसकता अच्छा कानून है आपका खाव खाव आप शरीपों की पगली उचा लें आप ख्रमोश रही है सहाब हम लोगों को सर्च करने दीजिए जरूर जरूर मगर याद रखे आप जिसके घर की तलाशी ले रहे हैं वो एक बड़ा द्यानतदार आद्मी है इसकी चावी दो इन्हें अलमारी की चावी दे दो चावी हाँ हाँ दे दो चावी इसमें डरने की क्या वात है नहीं मैं कहता हूं इन्हें चावी दे दो बुल राओ। कुनुश झावी दो में फिर दो कावी दो नहीं मैं वोलावी बादे दो भ।ा। किसी की तलाश दी हमें, हद्कड़ी लगावाँ ने नहीं नहीं, मेरा पेटब में गुसूर है इन्हें छोड़ दीजिए, गुसूर तो मेरा है यह हारते बुढ़िया, आज दबर्दस्ती मुझे दे गई थी मैं तो ली भी नहीं रही थी, मगर बड़ी गलती की तुमने जो ले लिया पुलिसी यह उजर नहीं मान सकती तुमने हम लोगों का सर नीचा कर दिया फुशा, अपने जेवरों के लालच में आकर तुमने मुझे हद्कड़ियां पैना ही दी मैं तो तुमसे पहले ही कह रहा था कि मा बला से अंदी रहे, तुम अपने जेवर बन वालो लेकिन तुम तो नजाने मुझे किस जनम का बद्दा ले रही थी अब अपना पाप खुल गया तो इस पर बरस रहे हो दूसरों को नसीयत करना बहुत आसान है भीया मगर अपने आपको समालना बड़ा मुश्किल है सोना चांदी चीजी ऐसी है भीया कि बड़े बड़े आद्मियों के पर डगमगा जाते है चुप रहिये मैं आप लोगों को बहुत अच्छी तरह जानता हूं जिन्होंने ना डगमगाने वाले पाउंग भी डगमगा दी है चलिए अखो ये दिलेरी है रिश्वत लेकर खुद जेल जाने पर दोर दिया जाता है हराम के माल में बड़ी ताकत है बड़ी जी हाँ वो तो आपके यहाँ आने ही से जाहर है चलिए इसका प्रेसना अलबानत करेजिए प्रेश उड़ी तो मेरा है मुझे लिए चलो आप इंकी बात मुझा प्यार लगता मैं तरह करे दियो ये पे खुदूर तरह दरी जाहिए माताजी माताजी कहा ले जा रहा है इसे है, इसने अभिदर खाव ले नहीं गाना माताजी भारीच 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 बेटा यह क्या हुआ जो मची दिखाईने दिखा माताजी भारीच भारीच अब आपके सिवा जो हमारी माताजब परिखा आप उनके साथ चाहिए और किसी तरह चुड़ा लगे अधेले मैं तो अपना साया भी साथ छोड़ देता है मैं मा भी चाहता हूँ भाबी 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 मेरी मजब चीज है मेरी भूल की सदाउने भुगतनी पड़ रही है उन्हें बचाएगे किसी बचाओं? क्या हुआ? उन्हें पुलीस पकड़कर लेकरे पुलीस? तो मैं क्या कर सकती हूँ भाबी, कुछ भी कीजे उन्हें किसी तरह छुड़ा लेजी भाबी, मैं किस तरह बचा सकती हूँ जो दुनिया में जैसा करता है वैसा भड़ता है? वो तो बेगुना है, गुना तो मेरा है एक गुड़िया मुझे वो जैवर दे गई थी जिनके वज़ा से उन बर मुझे बचाओं पड़ी है तो फिर ये तुम्हारी खुशनसीबी है जो तुम बच गई भाबी ये आप क्या कह रही है उस दिन तो आपने मुझे अपने सारे जैवर दे दिये थे और आज एक जैवर के लिए दिल की तसली तक नहीं देना डाग उस दिन के जैवर तो सब जूटे थे आज के जैवर सच्चा है देवरानी जैसा जैवर लिया है खियमत भी तो वैसे भंदा परेगी भाबी अगर उस दिन तुम मुझे अपने जैवर नहीं देती तो आज में ये जैवर कभी खुबूर नहीं करती उस दिन मुझे जैवर का लालश देख आज मेरा घर बास करदी आ jam तुमने मुझे तभा किया है तुमने मुझे लूट किया होश में आओ माहरानी अब शोर मचाने से कोई फायदा नहीं अपना सोना खोटा निकला तुम पराय को दोशते भी हो उस दिन तो तुम पराय नहीं थी भले के सब अपने होते हैं तुरे का कोई पराय भी नहीं होता वो चीप कहते थी, कि मुझे तुम लोगों पर भरोसा नहीं करना चाहिए तुम लोगों के दिल में कुछ और है और जबान पर कुछ और आज अपने सब कुछ खोने के बाद मेरी आखों से परता उठा है पहचान लिया तुम्हें अच्छा, पहचान लिया तुम्हें निकलो मेरे घर से मैं अपने घर में पुलीस-पुलिस का जगना नहीं चाहती क्यों नहीं निकालोगी जब सास को कर से निकाल दीया तो बहु को निकालने में क्यों शर्माएगी तुम्हें तुम जैसे पापी के हुद नहीं थैना जाती पापी होगी तु और तेरे होते सोते बड़ी नाख वाली थी तो नाख रगदने के लिए यहां के आए निकल यहां से जगू वो मुकदमे का क्या हूँ वो ही तो मैं पर रहा हूँ देखो जी बिर्ज बाबू को छे महिने की जेल चक्की के साथ अपना पकाओ अपना खाओ और एश करो लग गई लग गई लग गई लग गई राज्यू ए देख इनिस्पेक्टर ब्रीच पकड़ा गिया ब्रीच ब्रीच पकड़ा गिया मेरा पता नहीं फिराओ भाई मेरा दाओ नहीं लगता लगा हुए दाओ क्यों उठा दिया भाई क्या बात है हर बुरे आदमी में कोई अच्छाई भी होती है शायद इन पैसों की मुझसे ज्यादा किसी और को जरूर पड़े फरमाईए आपको क्या जाहिए जो कुछ इस मुस्खे में लिखा है वो डेदी जीए और तो कोई चीज मुझे अपने काम की यहान नजर नहीं आती है भाई जब आप आप बहुत दिनों के बाद अच्रीव लाए हैं जी नहीं आये तो हम ही कठे ही थी ज़रा मिलने में देर होगे अरे जगू जो इन्हें चाहिए वो दे दे तु तो जानता है सारी खुदाई एक तरफ कितना दाम है अभी बताता हूँ वाटबरी कंपाउंड 6 रूपीज 6 रूपए परिशनल इंजेक्शन 45 रूपीज 25 रूपए और सुबे जाल पिल्स 500 रूपए 90 रूपए 90 रूपए जरा ठीक ठीक लगाईए आदमी देख के पैसे लगाया है नहीं जी हम तो 10% जो आप है ना वही मैं हूँ अपनी जेम में भी पराया माल रूपए मुझे मालूम है जरा यह बोला बोला आप बोलता हूँ वाटबरी कंपाउंड 2 रूपए 2 रूपए 2 रूपए जी खरीदी है सुबेजाल पिल्स 2 रूपए अब तो मैं यह सब दे देता हूँ दुबारा इन चीजों की जुरूत पड़े तो बाजू के दुकान में जाईएगा मैं आप इक तक लिट दूँगा अच्छा अच्छा लो भई दवाय तुम्हारी बहुत आसानी से मिल गई और इंजक्शन डाक्टर कल देगा तो माता जी कहां है माता जी मेरे लिए पानी लेने जा रही थी गिरपड़ी गिरपड़ी मेरी बदनसीबी से और उमीद ही क्या हो सकती अच्छा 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 जब वो आएंगे तो क्या मुझा लेकिन अब रोने से क्या फाइदा तुम्हारे आसो भगवान की मर्जी को तुने ही बदल सकते हूँ उशा मगर यह रोज रोज का गंभी तुने ही ने देखा जाता माता जी की आँखों के लिए कुछ करना बड़ेगा उनकी आँखों के इलावा कमहारे इलाज के लिए भी तु कुछ करना होगा तुम स्टेज को बुरा समझती हूँ शा लेकिन मुझे तो अब वही एक सहारा नजर आता है तुमने सच कहा था भईया गरीबी मुझे नचवाएगी अब मुझे स्टेज पर पहुचा दो क्या हाँ माता जी की आँखों के लिए मुझे नाच नहीं बड़ेगा अखियां गुलाबी जैसे मध की है प्यालिया मध की है प्यालिया जाकी हुई आँखों में शरम की है लालिया आँखियां गुलाबी जैसे मध की है प्यालिया मध की है प्यालिया जाकी हुई आँखों में शरम की है लालिया शरम की है लालिया दिन है जवानी के उल्पत की राते तारों की छा में है प्यार भरी बाते तारों की छा में है प्यार भरी बाते सुची हुई लटों में उलच गई बालियां आखियां गुलाबी जैते मजगी है प्यालियां जाकी हुई आखों में शरम की है लालियां दुनियां मेरी आखों में है तेरे खयाल की भरी हुई पूलों से है जोली सवाल की खिली है पहारों में खिली है पहारों में फूलों की डालियां अखियां गुलाबी जैसे मध की है प्यालियां जाकी गुली आखों में शरम की है लालियां अधी आखी रात को यह काहे जगाए रे आधी आथी रात को यह काहे जगाए रे नाजु कलाई मुरे बल खाना जाए रे आठी आठी रात को ये आहे जगाए रे सुन सुन खुश हुए हाँ सुन सुन खुश हुए मिठी मिठी गालिया अखिया गुलाबी जैसे मचगी है प्यालिया मचगी है प्यालिया जागे हुई आपों में शरम की है लालिया शरम की है लालिया साओ ब्राइब वर्श् require 새 खारा है ट्र श्री मु ठीक है कि अब बंगे जेग शकाचा तब क्ठागों में को में तेक के काबिद माचत्तर है एकुप्र और जाएब अगर अंधिरत नहीं हुआ माता जी उशा अरे बार होगा भी तुम तुम तो पैचाने नहीं जाते कब आये कौन हो तुम भाया मैं तुम्हारे परोस में रहती हूं क्या बता हूं तुम्हारे जेल जाने से तुम्हारी मा का रो रो के बुरा हाल हुआ वो तो होना है चाहिए था वो तो ठीक है दारोगा जी अगर बहुन को भी तो कुछ धिरान होना चाहिए था वो तो जैसे चाहती थी तुम जेल जाओ और वो खुल खेले क्या बक्ती हो तो क्या मैं जूट कहती हूं वो तो आजकल घर छोड़के नातक में नास्ती है इसी शवक में तो उसमें तुम्हारी अमानत जाया कर दे मेरी अमानत? हाँ हाँ नहीं नहीं तुम जूट कहती हूं मैं बिल्कुम जूट नहीं कहती दारोगा जी हर चौराहे पर उसकी नातक कंपनी का इस्तिहार नजर आएगा हाँ दुम जूट क किल दीर चलाना दिल खुद ही बने बनी शाना तुम नित अदाना हमसचितम जथा हास के नतीर चलाना दिल खुद ही पनेगा निशाना तुमे चनाना हम पैसे तमढाना गोरी इतनाना हम पैसे तमढाना रहे रहे के याद सताएं गोरे गालों पे वो गोरे गालों पे मन लल जाएं कुछ अपनी निशानी दिये जाना दिल खुद ही पनेगा निशाना तुमे चनाना हम पैसे तमढाना गोरी इतनाना हम पैसे तमढाना जो देखे वो ही रल जाएं जो देखे वो ही रल जाएं कोई किस किस से आख चुराएं कोई किस किस से आख चुराएं जिसे देखो कि सारे चली आना दिल खुद ही बनेगा निशाना तुम इतनाना हम पैसे तमढाना तु इतनाना हम पैसे तमढाना मर जाएंगे हम घबराके मुच पाना न गूंगट उठाके मुच पाना न गूंगट उठाके मुच पाना न गूंगट उठाके गुरी हमसे न तुम शेरमाना दिल खुद ही बनेगा निशाना तुम इतनाना हम पैसे तमढाना गुरी इतना ना हम हो पैसे तम जाना पच्चताओं मैं पीत लगाँके बच्चताओं मैं पीत लगाँके खब राती हो आख मिलाँके मेरा बोला समन ना दुखाना दिल खुद ही बनेगा निजाना तुम इस लाला हम पे दिल हो धाना तुम इन लाला हम पे दिल हो धाना अच्च्च में आची रे जैलाना दिल खुद ही बनेगा निजाना तुम इस लाला हम पैसे तम जाना तुम इन लाला हम पैसे तम जाना जाıllा सुम खरती एना सुम भला फोला हम ‑‑ सुम थे क्लीं ख़्भ म taką 준비 तुम तुम्हारा या जुका हुआ सर इस काबिल भी नहीं कि कोई शरीफ आदिम से ठोकर ही लगा दे तुमकुत इत्मिनान होगा कि मैं जेल गया हूँ और अब शायद वापिस भी ना आ सकूंगा तुम्हारे ढ़के छपे सारे पाप जाहर हो गए खामोश अब ये लफ तुम्हार तुम्हारे वरत की शर्म को थेटर का परदा समझ रखा है जब चहा गिराया जब तालिया बजी उठा दिया आप इतना कुछ कह रहे हैं मेरी मुसीबत सा सुन लीजी सब कुछ सुन चुका हूँ अपनी इजद की निलाम की कहानी तुम्हारी बयाबरोई का अफसाना सब बच्चा जवाबी क्या दे सकती है इस बात का बच्चला अबरतार जो मेरे घरों मेरे घर के सामने आई मैं तेरा मुझ देखना पक नहीं चाहता हूँ बाव साहिब आपने उस दुख्या के मूँ पर ठपड मारा है कुछ उससे सुन तो लिया होता है फासी पाने वाले कैदिन की भी आखरी आरदू सुन ली जाती है तुम कौन हो मैं उस दुख्या का भाई है बहुत सुन चुका हूँ तुमारे मतालिक नहीं जैसे तुम हो व तो बहुत को सकता हूँ लेकन अफसोस के मुकसान अपना ही होगा यह तुम हो के आखे मिकालकर मेरे साथ बापे कर रहे हो और और कोई होता तो पूर्टिया नोच लेता अवे जा आया पूर्टिया नोच लेता हूँ जो जहर आपने उशा के लिए ब्रिज के दिल में भरा है उसे चलके निकालिए जहर है मैं जहर बेचा करता हूं किती के दिल में भरा नहीं करता हूं जा जाओ यहां से है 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 मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानता हूं तुम हाथी दांत के बने हुए हाथी दांत के खाने के और और दिखाने के और चलो सीदी रीट से जाजा मैं तेरी गुंडा गुर्दी को अच्छी तरह जानता हूं और तुझे भी अच्छी तरह जानता हूं जाकर कह कोई है यूँ अरे कोई है पको जे अरे सुनती हो आहे मैं मरा अरे परणाश में मुझे चाहू मान दिया मैं मरा जा रहा हूं किसी को बलाओ अरे कोई है कोई सुनता है कोई नहीं सुनता तेरा पत्याना आख जाए मातेजी मातेजी मैं जुटकई करेच कहिए क्या हुआ आपकी आखों में आसू तुम्हारे भाई को किसी बदमाश ने चाहिए में चुड़ा मार दिया चलो छुट्टी हो मैं तुम्हारे आगे माता देखती हूं उन्हें चल कर बचा लो वह समें दिल के बुखार निकानने का नहीं है समय शमय डौलत मंनों के इशारों पर نہیں मदलता अ सवाए पर दॉलत मननों के इशारे बदलते हैं बाबी आसमान से लगा हुआ सरदमीन पर आ रहता है मैं अपना सर जुकाती हूँ तुमसे दय की भीक मागती हूँ मुझे मेरा सुहाग दे दो ब्रिज, मेरे भाई मेरा सुहाग दे दो मुझे सुहाग मागने आई मेरे बाप की जान तुमने ली मेरा घर मुझसे छुड़ाया उशा को जेवरों का लालश देकर मुझे जेल भिजवाया आज दया मांगने आई हो तुमने दिया क्या है जो लेने आई हो आग देकर पानी चाहती हो कलेजा घायल करके मरहन डूलती हो आज तुम मेरे तमाम आचों लेलो मेरे दिल के खुशी दे दो ब्रिज चलो ब्रिज माँ ब्रिज में है लाद माँ बढ़ी बहुँ तुम यहां कैसे उन्हें किसी बदमाश ने छुड़ा मार दिया घनशाम को हाँ दन चोड़ता हो चोड़कर आई है मेरा बच्चा मेरा लाद कहा है घनशाम मुझे ले चलो उसके पास माँ जब एक अंधी माँ के आखे बन सकती है तो उसका दिल अपने खोड़े बच्चे के लिए आंसों भी नहीं बाह सकता मुझे ले चलो उसके पास बहुँब अब उसे न पुकारिये माँ वो ऐसी जगे है जहां शरीफों की आवादे नहीं पहुशा आप मेरे साथ चलिए पही जगे है और भावी यू तो दुखोश ओगा भावी यू तो दुखोश हो ता दूखो यू तो यू लिलाका पड़ेगा यू अजगो तो आप रहाट ता कहीए तो गाली निकारे तो पही जगए पयर देको तो क्या हाल है इम्मत नहारी है भावी प्रेज वाल जुट देना बहुत जुरूरी थे खुन? मैं तह यारू रणाटता था लेकिन खुन टेस्ट करना होगा भाई जे भाई का खुन कभी नहीं चुदा हो सकता चलिए प्रेज नर्ज नर्ज जो राइन नता हादू करदा कर कजए लुन भुन जारू आं भाई प्रेज वर जो झा हिह एल वजường भी नख करने घाव मुचर! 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 P crear प्रthis! उशा क्या करें आपने जिस मूँ पर आप रुका चंदन मला था आज दुनिया ने उस मूँ पर बदनामी की कालक मल दी अब जी कर क्या करें जग लिए चंदन के खुश्बू जलने से और बढ़ती है सच कही छुपाने से छुपता है बहुत दुखवा था तो जी भरकर रो लेती जान क्यों दे रही है इज़त की तरह आसू भी जाते रही अब ये मुफ खुन सही दोना है तो क्या मेरी आखें इसलिए बनवाई थी कि बनवाने मारे की माथे पर सुहा कट्टी का देखने के बदले खुन का धपा देखू फिक चरा किसी लिए चले कि जिन्दगी पर अपनी तिरने का तमाशा देखें जिल्द की जिन्दगी से इज़त की मौत बहुत अच्छी है माम का इलाज मौत नहीं है कम कुछ सहले ना है बैटा चल मेरे सांगे ब्रेज घर आ गया है मैं उसे समझा दूगी मैं जानती हूँ मेरी आशां की सुभा हो चुकी है लेकिन उशा को सुभा के उजाले से पहले ही दूबना पड़ता है मां को मैं हुश हूँ कि आपके साइब में सुहागन रहेकर मैं इस दुनिया से उठ रही ह चाहती है तो मुझे में साथ ले तुन क्या कह रही है मैं सच कह रही हूँ तुछ से पहले मैं आपने तो मेरे कदम भी डंप पका जी हूँ मामता मरते हुए की जानी बचाने थी है मां आपके आशों में मौत भी तूट गई गजए हुए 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 च्छड़ के वो सेठ भी मरा के नहीं आपराए हुए ब्रीज, भाईया, तुम ने मुझ बापी को बचा लिया, जिस ने पैदा किया, उसी ने बचाया है, मैं गुनेगार हूँ, जेल भी तुम मेरे ही तख्कीरों से गए, मुझे मर जाने दिया हूँ, उसा के खिलाब ही, मैंने ही तुमारे दिल में शुबा पैदर किया था, वो विचारी बेखुसूर है, भाईया, ये क्या किया, देशिये साहब, आप दोनों चुप रही है, नहीं डाट्री, मुझे बो मुझे माप कर दो बेच, मैं तुम से और उशा से बहुत शर्मिंदा हूँ, गनिशा, बेटा, माता जी, बेच, ये क्या, माता जी, बेच, ये क्या, माता जी, दो, और ऐरा जी, दो, और बेचे रहने है, पर उसे लिएःच दोने करेंने के, लगे, भाई है, जोन्ती hoğगे, है लगे, दो मेरे। गाड़ी वाले को पैसे दे दे और थामान उताले, चला, यह रादा आए, रादा रादा मेरी पुर्षी अरे सब बात नहोता रहा है का पहले कि यहाओ चलबाइए वोटो खीजने वाले, रियारो जाए वह अच्छा, वह अच्छा, इल्ला राई, चादी जाठ है ना मैं, हो इंस्पेक्टर साब, कहिए मभारिक है मिस्टर बिच, आप फिर से इंस्पेक्टर पलीस के ओदे पर बहाल किये गये हैं यह आपकी बहाली का गागद, बहुत भाश्यूई है मुझे अपसोस है, मिस्टर बिच, कभी-कभी खुशी को गम से बदर देने का फर्ज भी हम लोगों को अंजाम देना पड़ता यह आपकी भाई की गिफ्तारी का वारंट है वारंट? यह क्यों? वह बुड़ी है जिसने आपको हथकड़ी पनवाई थी, गिर्स्तार कर ली गई और आपके भाई के सारे पाप जाहर हो गए देखें, इंस्पेक्टर साहब, आप यह वारंट अपनी ही पास रहने हैं मैं आपसे वार्दा करता हूँ कि कल सुबा मैं भाई साहब को पुली स्टेशन लेकर आजाँगा इस वक्त बिछुड़ेवे दिलों को मिलेवे देखें अच्छी बात है, आप कुछ खाल ना कीदेगा हम लोग आपने फर से मजबूर होते हैं मैं जाना हूँ मैं ग्रेल Mozart मैं जाना operation मैं जाना फ्रिवास रहाँ कमने फляस्स क्या吧 मैं